नमस्कार साथियों, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। बहुत सारे लोगों को इंतज़ार था कि आरपीएफ का वैकेंसी कब आएगा। आप लोग का इंतज़ार ख़त्म हो चुका है। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं नोटिफिकेशन जो निकल के आया है स्क्रीन पे, और 4000 प्लस CONSTABLE के लिए VACANCY है और 400 कुछ जो है वो SI के लिए है। आप लोग तैयारी में लग जाइए। 15 अप्रैल से ऑनलाइन का डेट रखा गया है, तो आप लोग सारा डॉक्यूमेंट बना के रखिए। उससे पहले आप लोग तैयारी में इतना ज़बरदस्त तरीका से लग जाइए कि एक सीट आपका कंफर्म हो सके। आप लोग जानते ही हैं कि कंपटीशन कितना हाई हो गया है, ताकि आपको तैयारी करते हैं तो ऐसा होना चाहिए कि एक सीट एकदम कंफर्म हो जाए। ऐसा नहीं कि ऐसा तैयारी करें कि रिजल्ट ना आ पाए। तो अच्छा तैयारी करने के लिए आपको प्रैक्टिस सेट बहुत ज़रूरी है लगाना। अगर जो पुराना स्टूडेंट है उन लोग को पता है कि प्रैक्टिस सेट लगाने से क्या अनुभव होता है। वो अनुभव होता है जो एग्ज़ाम में आपको बेनिफिट दिला के आता है। आपको चार प्रश्न ऐसा पॉजिटिव बन जाता है जो आपको प्रैक्टिस किए हुए रहते हैं तब भी बन पाता है। तो अभी जो मैं बात करने वाला हूँ, मुख्य रूप से आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर कैसे आए उस पर मैं बात करने वाला हूँ। और जो मैं बात बताया हूँ वो सिर्फ प्रैक्टिस कैसे करना है उस पर मैं बता रहा हूँ कि आपको नंबर कैसे ज़्यादा आना चाहिए ताकि एक सीट कंफर्म हो सके, सब इंस्पेक्टर में हो चाहे CONSTABLE में हो। तो आप लोग को एक प्रैक्टिस सेट अच्छा सा चूज कर लेना है। चलिए, आप लोगों को पता नहीं होता है कि कौन सा प्रैक्टिस सेट चूज करें, तो आप लोग देख सकते हैं कि स्क्रीन पे एक चक्षु प्रकाशन का ये प्रैक्टिस सेट है और इसका मैं रिव्यू किया हूँ। बहुत अच्छा सा इसमें सेट में प्रश्न दिया गया है। डायरेक्ट इस इसको से प्रश्न भी आ सकता है, लेकिन आप लोग को डेली प्रैक्टिस करना ही चाहिए।